आज में बहुत ही एकदम कम मसाला और बहुत ही जल्दी बनने वाले यह लाल मर्चा का चार लगाएगे फिरंच देखिए यह बहुत ही आसान तरीके से बन जाता है और यह इतनी इजी बनेगा तो आप इसे देखकर जरूर कहिएगा कि हां यह तो बहुत अच्छी बनी है तो चलिए इसे हम बनाते तो यह लाल मर्चा है इसे अच्छी तरीके से हम धो लिए हैं और धो के थोड़ा देर के लिए धूप में सुखा लिए हैं और इसे देखिए फिरंच इस तरह से हम काटके इसे पहले देखेंगे और इसे हम बड़ा बड़ा नहीं लगाएगे इसे हम यह मसाला बना लेते हैं तो देखिए एक कराही रखेंगे गैस पर और गैस को थोड़ा सा ओन करके मीडियम आज कर देंगे और एक बड़ा चमच इसमें सौप डालेंगे एक जीरा डालेंगे और यह शर्षो और धनिया है तो यह हम थोड़ा थोड़ा लिये हैं इसमें ज्यादा मसाला नहीं लगता है फ्रेंट्स तो इसे भी हम सौशोग्राम ले लेंगे और इसे मीडियम आज में इसे अच्छी तरीके से हम हलका इसका नमी निकलने भर इसे हम भूनेंगे तो इसे एकदम हलका भूनना है फ्रेंट्स इसे जदा हाई नहीं करिएगा नहीं तो मसाला का तेस्ट खराब हो जाएगा तो इसे हम हलका घरम केवल करेंगे ताकि यह इसका नमी निकल जाए और अगर नहीं तो धुपा में इसे रख लीजिए और इस तरीके से इसे हम बा आम का अचार है फ्रेंट्स तो उसी से आज हम बनाएंगे और इसके बाद इसमें हम सक्षो का तेल डालकर मसाले को अच्छी तरीके से दोनों को अच्छी तरीके से मिला लेंगे तो आम के अचार को और जो मसाला बुक कर रखे हुए थे इसकर उसे हम अच्छी तरीके से त मर्चा रखे हुए हैं तो उसे हम ये लाल मर्चा को सभी का डंठल निकाल कर और इसे हम छोटे-छोटे पीस में काटेंगे कि जैसे कि एक निकालेंगे और उसे क्यों खा लेना है लंबा-लंबा बनाने से फ्रेंड्स उसे हम खाने के समय काटना पड़ता है तो अभी ही हम इस इस तरीके से छोटे छोटे टुकड़ों में इसे पहले काट लेंगे इसे बीच उसे भी ताकि अंदर तक मसाला इसमें मिल जाए और इस तरीके से हम छोटे छोटे करके सभी को काट लेंगे तो सभी मर्चा को पहले बीच-बीच भाग काट लेंगे और इसे हम इस तरीके से छोटे-छोटे टुकडों में इसे काट लेंगे और काटने के पहले ही इसे मिर्च को अच्छी तरीके से धोली जिए फ्रेंट्स ताकि इसका पानी सब सुख जाना चाहिए पानी इसमें थोड़ा सा भी नहीं रहना चाहिए और इसे आप इस तरीके से अगर ज्यादा बड़ा है तो उसे आप तीन भाग काटिए और नहीं त रखे थे उसमें सारी मर्चा को हम डाल देंके हैं और इस तरीके से डाल कर अपने साफ coy只 इशे अच्छी तरीके से हम लाइँ अधिन को है और शकको फरसा और देल डालेंगे यह धाई-100 ग्राम ठील हम पूरा सब लादें गें इस और इसे अच्छी तरीके से देखी इस तरीके से हम इसे मिलाएंगे इस तो यह ईसमें ज्यादा तेल अदक्ता है इसमें प्लूल भडेएंगे सीफली लुर्ट्स अदेखी जासे हम भाइबाएं। को चारों तरफ से मिलाना है ताकि सभी मर्चा में मसाला अच्छी तरीके से कोड़ हो जाए और यह कम मसाला और कम तेल में इतनी स्वधिश्ट यह चार बंती है तो देखिए एकदम यह लजीज अचार देखनी में कितनी खुब्सूरत लग रहे हैं और बनाने में भी बहुत लगती है तो इसमें ज्यादा भी नहीं है उसे बड़ा बड़ा करो और ज्यादा मसाला भी नहीं डालना है एकदम यह इतनी जल्दी बंजा तो अगर यह मेरी मर्चा का चार का रेस्पी आपको अच्छी लगी और मेरे चैनल पर कीजिए और इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और अगर कोई वीडियो देखना है तुसे भी कोमेंट में जरूर बताईए तो यह मेरी वीडियो का इसी लगी तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ